एकदम नया वीडियो है जिसने सियासत में नया संग्राम मचाया है वीडियो में काला बॉक्स दिख रहा है काले बॉक्स को कुछ लोग दूसरी तरफ ले जाते दिख रहे हैं बॉक्स के आगे पीछे अफरा तफरी का माहौल भी दिखता है विडियो में दिख रहे लोगों के पहनावे वैसे हैं जैसे नेताओं के सुरक्षा गाड काले सफारी सूट पहनते हैं इस काले बॉक्स को लेकर सफारी सूट पहने ये लोग एक गारी के पास जाते हैं गारी में काले बॉक्स को रखा जाता है और फिर गारी निकल जाती है कुल 40 सेकेंड का ये वीडियो है इस वीडियो को कॉंग्रेस ने जारी किया और कुछ दावे किये है वीडियो करनाटा के चितर दुर्ग का है पिम की रैली से पहले का वीडियो है चितर दुर्ग में पी-म के हलिकॉप्टर से काला बॉक्स उतारा गया हलिकॉप्टर से उतार कर बॉक्स को कार में रखा गया उसके अंदर रखवाया गया और वह एक दम से वहां से चली गई यह जानकारी हमारे पास आई है कल हमारी मांग है इसकी तुरंथ जान चो वीडियो और दावे जारी करने के बाद कॉंग्रेस ने सवाल उठाए बॉक्स सेक्योरिटी प्रोटोकॉल का हिस्सा क्यू नहीं था? इनोवा पीम के काफिले का हिस्सा क्यू नहीं थी? किसकी कार थी? बॉक्स में क्या था? इसकी जाच हो ये खुलासा होना चाहिए कि उसके अंदर क्या था? वो कहां गया बक्सा? वो गाड़ी कौन सी थी? देश की जनता को अधिकार है ये जानने का प्रधान मंत्री के अपने हित में है कि प्रधान मंत्री पद की संस्था की मर्यादा को देखते हुए ये सचाही सामने आए कॉंग्रेस ने आरोप लगाया और चुनाव आयोग से जांच की मांग की कॉंग्रेस के सामने आते ही पलटवार करने के लिए बीजीपी की प्रवक्ता भी सामने आए बीजेपी ने कॉंग्रेस पर आरोपों का दोहराव जरूर किया है मगर उसने कॉंग्रेस के सवालों के जवाब नहीं दिये जबकि संदिक्द बक्से में क्या था इसे लेकर कयासों का दौर भी तेज है और सियासत भी कॉंग्रेस के सवालों के जवाब देने के बजाए बीजेपी भी सवाल ही कर रही है और असली सवाल छूट रहा है क्या ये बॉक्स पी-म के हिलिकॉप्टर से उतारा गया और अगर हां तो इस बॉक्स में क्या था और ये कहां ले जाया गया इस तरह की इंट्रेसिंग विडियोस के लिए यूट्यूब पर न्यूस तक को सब्सक्राइब कीज़े और हां 2019 की हर ख़बर हर चुनावी ख़बर सिर्फ न्यूस तक पर सिर्फ सब्सक्राइब नहीं साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएए झाल